नमस्कार and welcome to all of you in global lookout. दोस्तों रिसेंटली INS Mormugao को कमीशन कर दिया गया है Indian navy में और Defence Minister Rajnath Singh ji ने ये कहा है कि India आने वाले टाइम में वर्ल्ड के लिए शिप बनाएगा और ये जो INS Mormugao है ये केवल प्रेजेंट के ही नहीं बल्कि फ्यूचर के भी सारी नीड्स जो है उनको सेटिस्फाई करने की क्षमता रखता है। सबसे पहले तो आप अक्सर ये commissioned या फिर इंडक्ट ये दो वर्ड सुनते होंगे और अक्सर आप लोग को लगता होगा कि ये दोनों वर्ड का एक ही मतलब है और बहुत बार इंटरचेंजेबली एक दूसरे के लिए आप लोग यूज कर देते होंगे, लेकिन दरअसल इन लोग में थोड़ा सा डिफरेंस होता है। इंडक्शन का मतलब है कि ठीक है इस शिप का या फिर जो भी वेपन है इसका रिक्रूटमेंट हो गया है, लेकिन फिर इंडक्शन के बाद इसका टेस्ट होता है, इसका सी ट्रायल होता है या फिर बाकी जो भी टेस्टिंग होने वाली होती है वो होता है। उसके बाद इसको फाइनली गवर्नमेंट ऑर्डर के थ्रू कमीशन कर दिया जाता है और इसको रैंक दे दी जाती है और इसके नाम के आगे आईएनएस का टैग लगा दिया जाता है। तो पहले होता है इंडक्शन, फिर टेस्ट ट्रायल्स होते हैं इसके, फिर जाके कमीशन होता है और जब कमीशन होता है तब जाके इसको आईएनएस टैग मिलता है। तो INS Mormugao को भी कमीशन कर लिया गया है, इसलिए इसके नाम के आगे आईएनएस लगा है। और इस video में हम लोग देखेंगे इसी के बारे में, इसकी कैपेबिलिटीज के बारे में और भी बहुत कुछ इसी से रिलेटेड चीजों के बारे में देखेंगे। बहुत कुछ आप लोग को जानने को मिलेगा, बस आपको एंड तक बने रहना है और अगर video अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर करना है। INS Mormugao सेकंड शिप है विशाखापट्टनम क्लास शिप्स में। इस क्लास में जो पहला शिप है उसका नाम आईएनएस विशाखापट्टनम ही है और दूसरा शिप जैसा कि मैंने बताया आप लोग को INS Mormugao है। दरअसल शिप्स को लेके India का एक प्रोजेक्ट है P15B, उसके अंदर जितने भी शिप्स बनाएगा India, चार शिप्स बनाने की बात की गई है, वो कहलाएगा विशाखापट्टनम क्लास शिप। दो तो ये हो गए और दो और शिप्स इसमें बनेंगे। और P15B से पहले भी दो प्रोजेक्ट थे India के, P15 और P15A। P15 के अंदर जितने भी शिप्स बने उनको कहा जाता है दिल्ली क्लास शिप्स और P15A के अंदर जितने शिप्स बने उनको कहा जाता है कोलकाता क्लास शिप्स। गवर्नमेंट का प्लान है कि P15B यानी कि जितने भी विशाखापट्टनम क्लास शिप्स हैं इनको फाइनली इंडक्ट कर दिया जाना है 2024 तक। तो फ्यूचर में ही पता चलेगा कि ये हो पाता है कि नहीं, लेकिन जिस पेस से ये काम किया जा रहा है ऐसा लग रहा है कि ये चीज़ अचीव हो जाएगा, क्योंकि लास्ट ईयर ही जो पहला शिप था विशाखापट्टनम क्लास शिप में आईएनएस विशाखापट्टनम, उसको इंडक्ट किया गया था और इस साल फिर इसको इंडक्ट कर दिया गया, तो एक साल के अंदर शिप बन जा रहे हैं, तो उस हिसाब से 2024 तक अगले दो शिप भी बन जाने चाहिए। ये जो तीनों प्रोजेक्ट है ना, ये प्रोजेक्ट है सिर्फ destroyer शिप्स को बनाने के लिए। अब destroyer शिप्स क्या होती है, देखो बहुत हद तक तो नाम से ही क्लियर है। ये जो शिप्स होती है इनके ऊपर बहुत ही ज्यादा आधुनिक या फिर मॉडर्न कह लीजिए इंग्लिश में हथियार लगे होते हैं, काफी एडवांस वेपन से ये शिप लैस होती है और इनका जो मेन पर्पस होता है वो ये कि दुश्मन के जो आउट रेंज के अटैक्स हैं उनको काउंटर करना। जैसे कि मान लीजिए दुश्मन का कोई जेट है वो आ रहा है अटैक करने के लिए, तो उस पर ये अटैक करेगी। तो कहने का मतलब है ये अटैकिंग शिप्स होती है। ज्यादातर इन शिप्स को तब यूज किया जाता है जब बहुत ज्यादा फ्लीट्स शिप्स की जा रही होती है, उनके साथ इनको भेजा जाता है और ये जो शिप्स होती है वो उन सारे शिप्स को प्रोटेक्शन देती हैं। और जैसा कि सर्वेलेंस शिप जो होती है उनका काम होता है इंफॉर्मेशन इंफॉर्मेशन गैदर करना, स्पाइंग करना।
एयरक्राफ्ट कैरियर्स जो होते हैं उनका काम होता है एयरक्राफ्ट जो हो गए उनको कैरी करके कहीं लेके जाना। वैसे ही destroyer ship जो होती है उनका काम होता है जो दुश्मन के एयरक्राफ्ट्स हो गए या फिर दुश्मन के शिप्स हो गए उन पे अटैक करना। आप लोग इस शिप्स को, आप लोग इस शिप्स का डिजाइन देखोगे तो आप लोग को देख के ही पता चल जाएगा किस लिए इसका इस्तेमाल किया जाता होगा। यहाँ पर ये एक तरीके का destroyer ship है, यहाँ देखो ये लगा है गन यहाँ पर, फिर यहाँ पर मिसाइल्स लगी हैं और भी बहुत तरह के वेपन्स इसमें इंस्टॉल है। नौ तो इसी तरीके का है हमारा INS Mormugao. और जैसा कि मैंने आप लोग को बताया ये एक stealth guided missile destroyer ship है। स्टेल्थ का मतलब होता है वो चीज जो कि रडार के द्वारा जल्दी डिटेक्ट ना किया जा सके। इसको डिजाइन किया गया वॉरशिप डिजाइन ब्यूरो के द्वारा और जो इसको बनाया गया है वो Mazagon Dock Limited द्वारा बनाया गया under make in India initiative. जैसा कि मैंने आप लोग को बताया कि Rajnath Singh जी ने कहा है कि ये सिर्फ प्रेजेंट के नीड्स नहीं बल्कि फ्यूचर्स के नीड्स को भी सेटिस्फाई करेगा। ये बात कोई उनने हवा में नहीं की है। इसमें बहुत ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड सेंसर्स लगे हैं, मॉडर्न रडार्स लगे हैं, वेपन सिस्टम लगे हैं, काफ़ी ज़्यादा एडवांस है। surface-to-surface missiles हो गई या surface-to-air missiles हो गई, इन सब चीज़ों की फैसिलिटीज इस पे अवेलेबल है। ब्रह्मोस मिसाइल को इसमें लगाया जाएगा, टॉर्पेडो रॉकेट लॉन्चर इस पे लगाया जाएगा। उसके अलावा जो हैवी गन सिस्टम होते हैं वो भी इसमें आप लोग को मिल जाएगा। ये सब इसकी खासियत है जो इसको वाकई में काफी ज्यादा लीथल बनाती है। इसकी जो टोटल लेंथ होगी वो 63 मीटर की होगी और जो ब्रीथ है इसकी वो है 17 मीटर की। इसका डिस्प्लेसमेंट वेट आप लोग को मिल जाएगा लगभग 7400 टन का। ये शिप सिग्निफिकेंट एडवांसमेंट है बाकी इंडियन शिप्स के कंपैरिजन में। आईएनएस विक्रांत इसको हाल में ही कमीशन किया गया था Indian Navy में 2 सितंबर 2022 को। उसकी लेंथ थी 262 मीटर की और उसकी जो वाइडनेस थी वो थी 62 मीटर की और उसका जो डिस्प्लेसमेंट वेट था वो था 43,000 टन का। और वहीं आप लोग को ये जो हमारा INS Mormugao है इसका डिस्प्लेसमेंट वेट आप लोग देखेंगे तो ये आप लोग को मिल जाएगा 74,000 टन का। तो कंपेयर कर सकते हैं आप लोग कितना ज्यादा हैवी डिस्प्लेसमेंट वेट का जो है लीप लिया है India ने आईएनएस विक्रांत के बाद INS Mormugao में। में 300 क्रू को होस्ट करने की, जिसमें से 50 ऑफिसर और 250 सेलर्स होंगे, उनको होस्ट करने की कैपेबिलिटीज होगी। प्लस टोटल जो इसको बनाने में खर्चा आया है वो आया है अराउंड 35,800 करोड़ का। चार पावरफुल gas turbine मिलके इसको प्रोपेल करेंगे, उनके द्वारा ये ड्रिवन की जाएगी। इसकी स्पीड की अगर हम लोग बात करें तो 30 नॉट्स तक ये अपनी स्पीड पहुंचा सकेगा, इतनी इसके पास कैपेबिलिटी होगी। 30 नॉट्स को अगर आप लोग किलोमीटर पर आवर में कन्वर्ट करेंगे तो ये लगभग 55.5 किलोमीटर पर आवर आएगा और ये स्पीड ये शिप ऑफर कर पाएगी। और जैसा कि मैंने ऑलरेडी आप लोग को इसकी कैपेबिलिटी के बारे में बता दिया, एंटी सबमरीन वॉरफेयर हो गया और रॉकेट लॉन्चर्स हो गए, टॉर्पेडो लॉन्चर्स हो गए, इन सबसे ये लेस होगा। और इन्हीं सब खूबियों के बारे में ऐसा कहा जा रहा है कि navy की जो कैपेबिलिटीज है उसको ये बहुत ज्यादा बढ़ा देगा, एक्सपोनेंशियली बढ़ा देगा। प्लस एक और चीज यहाँ पर मैं ऐड करना चाहूंगा कि ये जो शिप है इसके अंदर कैपेबिलिटीज है हर तरह के warfare, including nuclear, biological, chemical warfare, जिसको एनबीसी वॉरफेयर कहा जाता है, उसको काउंटर करने की कैपेबिलिटीज है इसमें। तो ये इन सब खूबियों से लैस होगा हमारा INS Mormugao और ये एक स्टेप होगा हमारी navy की कैपेबिलिटीज प्लस साथ ही साथ हमारे जो डिफेंस नीड्स है उसके इंडिजिनेशन की ओर। उसके अलावा ऐसा सुनने में आ रहा है कि फ्यूचर में जिन बयालीस शिप को इंडिया में बनाया जा रहा है या बनाए जाने का प्लान है, उसमें से चालीस शिप जो है वो इंडिजिनियसली बनाए जा रहे हैं। तो ये सब एक अच्छा स्टेप है मेक इन इंडिया की ओर, आत्मनिर्भर भारत की ओर। एक मस्ट नीडेड स्टेप है, जैसा कि हम लोग को पता है कि कैसा चाइना आज के टाइम पे अग्रेसिव होता जा रहा है, बहुत ज़्यादा असर्टिव होता जा रहा है, ना ही सिर्फ साउथ चाइना सी में बल्कि इंडियन ओशियन एरिया में भी अपनी प्रेजेंस दिन प्रतिदिन बढ़ाते जा रहा है। हाल में ही न्यूज आई थी कि चाइना की स्पाई शिप युआंग वांग जो है वो इंडियन ओशियन के सी बेड की मैपिंग कर रही है। हालांकि सी बेड की मैपिंग करने के बहुत से रीजन हो सकते हैं, लेकिन एक बड़ा रीजन ये भी होता है कि तब उसे किया जाता है जब आपको अपनी सबमरीन उस एरिया में भेजनी हो। और बहुत हद तक ये बात सही है कि चाइना इसीलिए इंडियन ओशियन के सी बेड की मैपिंग कर रहा है क्योंकि उसे अपने सबमरीन की प्रेजेंस इस एरिया में बढ़ानी है। तो यहाँ पर भी चाइना को काउंटर करना जरूरी है। बाकी जो अरुणाचल प्रदेश या फिर एलएसी के आसपास हम लोग चाइना को काउंटर कर ही रहे हैं। रिसेंटली एक न्यूज आई है कि इंडिया एक बहुत बड़ा हाईवे बनाएगा, फ्रंटियर हाईवे बनाएगा अरुणाचल प्रदेश का जो बॉर्डर है वहां तक, जो कि ऐसा कहा जा रहा है इंटरनेशनल बॉर्डर के बीस किलोमीटर के अंदर होगा। तो लैंड बॉर्डर के आसपास तो इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप कर रहा है इंडिया, चाइना का जो चैलेंज है उसको दिमाग में रखते हुए, लेकिन जो सी एरिया है इंडियन ओशियन जो है इसे भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंस देने की जरूरत है। और इसीलिए हाल में ही Rajnath Singh जी ने अपने एक स्टेटमेंट में पुराणों का सहारा लेते हुए ये बताया कि समुद्र की कितनी ज्यादा इंपॉर्टेंस है पास्ट में भी और आने वाले टाइम में भी। इनने कहा कि हमारे जो पुराण हैं उसमें बहुत ज्यादा आप लोग को सी का नाम मिल जाएगा, जैसे कि क्षीर सागर का मेंशन मिलता है। क्षीर सागर का मतलब है ओशियन ऑफ मिल्क, इसका जिक्र मिलता है पुराण में। उसके अलावा ऐसी भी कहानी है पुराण में कि जो अर्थ है वो समुद्र के अंदर समा गई है, शेल्टर ले लिया है, जो इविल्स हैं, जो डेमन्स हैं, उनके अत्याचारों को देखते हुए। बस समुद्र मंथन की कहानी तो हम लोग को पता ही है, लक्ष्मी जी उसी से निकली है और लक्ष्मी जी जो है वो हिंदू माइथोलॉजी में वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी का प्रतीक है। तो ये कहते हैं कि ये चीज बताती है कि जो समुद्र है, जो सी एरिया है, जो वाटर, ये आज भी वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी का प्रतीक है और क्योंकि navy हमारी इस वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी को प्रोटेक्ट करती है इसलिए इसका पावरफुल होना जरूरी है। तो ये सब चीज तो हो गई मैथोलॉजी के बाद, लेकिन ये जो इंपॉर्टेंस है इंडियन ओशियन की, अरेबियन सी की, बे ऑफ बंगाल की, इसको हम लोग सिक्योरिटी वाइज भी समझते हैं। और खासकर से जो चाइना की प्रेजेंस है इस एरिया में, उसने इन सब चीजों की इंपॉर्टेंस और ज्यादा बढ़ा दी है इंडिया के लिए और इंडिया के सिक्योरिटी के लिए। और इसलिए वाकई हम लोग की जो navy है उसका पावरफुल होना जरूरी है। और इस तरीके की जो शिप है, INS Mormugao हो गई या फिर आईएनएस विक्रांत भी हो गया जिसको सितंबर में कमीशन किया गया था, ये सब वाकई में navy की जो पावर है उसको इनहेंस करेंगी और उनकी कैपेबिलिटीज को और बढ़ाएंगी। बाकी इस video को हम लोग यहाँ खत्म करते हैं। आई होप ये video आपको अच्छा लगा होगा। इसे लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। That's all, have a nice day, take care.